नमस्कार दोस्तों, GkArjunsir YouTube channel पे आपका एक बार फिर स्वागत है। पीजीटी 2005 समाजशास्त्र का SOLVED PAPER लेकर। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। वीडियो प्रारंभ करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। हाँ, अगर आप लोग और भी पीजीटी समाजशास्त्र का प्रीवियस ईयर का पेपर देखना चाहते हैं 2021 तक का, तो उसका एक प्लेलिस्ट बना हुआ है जिसका नाम है यूपी पीजीटी समाजशास्त्र, और उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं। तो पिछले ईयर्स यानी 2021 तक के भी SOLVED PAPER देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। पहला क्वेश्चन इसमें है, युद्ध के अस्त्र के रूप में प्रचार अणुबम से भी अधिक घातक होता है तथा यह शांति के मंत्र के रूप में संयुक्त राष्ट्र संघ से भी अधिक प्रभावपूर्ण होता है। यह कथन किसका है? तो ये कथन है क्रेच तथा क्रचफील्ड का। क्रेच तथा क्रचफील्ड का। क्वेश्चन नंबर दो है, अपराध शास्त्र का कौन सा संप्रदाय मानता है कि अपराधी जन्मजात से होता है? तो वह है प्रारूप संप्रदाय। प्रारूप सम, प्रारूपवादी संप्रदाय मानता है ये। क्वेश्चन नंबर तीन है, यदि किसी अपराधी को कुछ समय जेल की सजा काटने के बाद सदाचरण के आधार पर कुछ शर्तों पर जेल से मुक्त कर दिया जाता है तो उसे कहा जाता है, तो उसे क्या कहा जाता है? तो उसको कहा जाता है पैरोल। क्वेश्चन नंबर चार है, निम्नलिखित में से कौन सामाजिक विघटन का कारण नहीं है? तो वह है सामाजिक नियंत्रण। क्वेश्चन नंबर पाँच है, बोटल स्कूल का जनक कौन था? तो बोटल स्कूल का जनक था Alvin Roessling Bryce. Question number छह है, निम्नलिखित में से कौन भारतीय संविधान के अनुच्छेद सत्रह की आधारभूत चिंता है? तो आधारभूत चिंता ये पूछा जा रहा है, तो इसमें आंसर हो जाएगा दूसरा, अस्पृश्यता का उन्मूलन। क्वेश्चन नंबर सात है, भारत के संविधान के किस अनुच्छेद में पिछड़ा वर्ग पद का प्रयोग किया गया है? तो ये किया गया है सोलह चार में। क्वेश्चन नंबर आठ है, निम्न में से कौन लघु परंपरा का अंग नहीं है? तो लघु परंपरा का अंग नहीं तो वह है रामायण। क्वेश्चन नंबर नौ है, श्री नारायण धर्म परिपालन आंदोलन प्रमुख रूप से परिवर्तित किया गया था। तो ये परिवर्तित किया गया था एज हवा में। क्वेश्चन नंबर दस है, निम्नलिखित में से कौन परिवर्तन संवर्धक आंदोलन नहीं है? तो वह है आरक्षण विरोधी आंदोलन। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, राजनीतिक समाजीकरण पद का प्रयोग किया गया। तो ये प्रयोग किया गया था हर्बर्ट हाइमन के द्वारा। क्वेश्चन नंबर बारह है, सामाजिक अस्थिकरण अध्ययन है, ये सामाजिक असमानताओं का।
क्वेश्चन नंबर तेरह है, मानव समाज के विकास की तीन अवस्थाओं जंगलीपन, बर्बरता एवं सभ्यता को चिन्हित किया गया है। तो ये चिन्हित किया गया है एल एच मार्गन के द्वारा। क्वेश्चन नंबर चौदह है, किसने कहा कि सामाजिक स्तरीकरण का अर्थ समाज के कुछ ऐसे अस्थायी समूहों और श्रेणियों में विभक्त करने वाली व्यवस्था से है जिनके अंतर्गत समूह व श्रेणियां उच्चता अधीनता के संबंधों द्वारा एक दूसरे से जुड़ी रहती है। तो ये जुड़ी रहती है पी जिसबर्ट के द्वारा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, घनिष्ठतावाहीन अनुभव प्रदान करने वाले समूह को कहा जाता है। तो ये कहा जाता है द्वितीयक समूह। क्वेश्चन नंबर सोलह है, जब कोई व्यक्ति यह मानता है कि उसकी संस्कृति अन्य संस्कृतियों से श्रेष्ठ है तो यह कहलाता है। तो क्या कहलाता है ये पूछा जा रहा है, तो वह है नृजाति केंद्रवाद। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, पुस्तक लाइफ डिवाइन की रचना की गई थी, तो ये की गई थी अरविंद के द्वारा। क्वेश्चन नंबर अठारह है, निम्नलिखित विचारकों में से अंत्योदय शब्द का प्रयोग सबसे पहले किया गया, तो सबसे पहले किया गया था महात्मा गांधी के द्वारा। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, मार्क्स ने समाज में वस्तुपरक रूप से संरचनात्मक आर्थिक असमानताओं की व्याख्या की, तो ये व्याख्या की थी वर्ग के रूप में। क्वेश्चन नंबर बीस है, किसी समूह या समाज द्वारा कार्यकलापों को संपन्न करने के अभ्यस्त तरीकों को कहते हैं, तो इसको कहा जाता है प्रथा। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, सापेक्ष वंचना आधार है, तो सापेक्ष वंचना आधार है किसका, तो संदर्भ समूह सिद्धांत का। क्वेश्चन नंबर बाईस है, पुनर्जन्म की जैविक क्षमता को कहते हैं, तो इसको कहा जाता है जनन शक्ति। क्वेश्चन नंबर तेईस है, निम्नलिखित विशेषताओं पर विचार करना है, इनमें से कौन सी हिंदू जाति व्यवस्था से संबंधित है, तो अंतर्विवाह सोपान ये हिंदू जाति से, तो तीसरा सही होगा इसमें बी और सी ऑप्शन आपका सही होगा। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, सांस्कृतिक संस्कृतिकरण के विषय में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है, तो कौन सा सही है इसमें पूछा जा रहा है। ऑप्शन दिया है इसमें यह संरचनात्मक परिवर्तन प्रक्रिया है, दूसरा दिया इसमें यह भारत में अंग्रेजी शासन के आगमन के साथ प्रारंभ हुई, तीसरा यह सामाजिक परिवर्तन का बहिर्जात स्रोत है, और चौथा यह स्थितिक परिवर्तन की प्रक्रिया है। तो इसमें आपका राइट आंसर चौथा सही होगा, यह एक स्थितिक परिवर्तन की प्रक्रिया है। क्वेश्चन नंबर 25 है, मार्क्स के सिद्धांत में वर्ग चेतना का केंद्रीय तत्व है, तो केंद्रीय तत्व क्या है, तो वह है अपने आप के लिए वर्ग। क्वेश्चन नंबर 26 है, भारत में पिछड़ा वर्ग आयोग का प्रथम सभापति कौन था, तो प्रथम सभापति था काका कालेलकर। क्वेश्चन नंबर 27 है, स्त्रियों कन्याओं के अनैतिक व्यापार निरोध कानून अपने देश में लागू हुआ, तो ये लागू हुआ था उन्नीस छप्पन में। क्वेश्चन नंबर 28 है, वर्णाश्रम व्यवस्था में निम्नलिखित में से किसे महत्व दिया गया है? तो ये दिया गया है व्यक्ति एवं समाज दोनों को। क्वेश्चन नंबर उनतीस है, विश्व के किस महाद्वीप में वधु मूल्य ज्यादा प्रथा ज्यादा प्रचलित है? तो ये प्रचलित है अफ्रीका में। क्वेश्चन नंबर तीस है, जादू विज्ञान की दोगली बहन है, यह किसने कहा था? ये कहा गया था फ्रेजर के द्वारा। क्वेश्चन नंबर इकतीस है, धर्म वास्तविक है परंतु ईश्वर धर्म का सार नहीं, यह मत किसका है? तो यह मत है इमाइल दुर्खिम का। क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, निम्नलिखित में से कौन संघर्ष की विशेषता नहीं है? तो वह है निरंतरता। क्वेश्चन नंबर तैंतीस है, निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य सही है? तो कौन सा वाक्य सही है? तो वह अंतः समूह एवं बाह्य समूह काल्पनिक होते हैं। क्वेश्चन नंबर चौंतीस है, निम्न में से कौन समिति एवं संस्था दोनों हो सकती है? तो वह है विश्वविद्यालय। क्वेश्चन नंबर पैंतीस है, कथन कारण से गंदी बस्तियां बाल अपराध के लिए उत्तरदायी है। कारण है गंदी बस्तियां न होती है और बाल अपराधी न होते। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा ए सही है और आर गलत है। तीसरा ऑप्शन आपका सही होगा, यानी सी तीन नंबर सही होगा। क्वेश्चन नंबर छत्तीस है, आधुनिक औद्योगिक समाज के लिए समिति शब्द का प्रयोग किया गया, तो ये प्रयोग किया गया था टानीज के द्वारा। क्वेश्चन नंबर सैंतीस है, सबसे पहले प्रभावी जाति की अवधारणा विकसित की गई थी, तो सबसे पहले की गई थी एम एन श्रीनिवास के द्वारा। क्वेश्चन नंबर अड़तीस है, निम्नलिखित में से किसका दावा है कि सामाजिक संरचना का आनुभविक वास्तविक से कोई लेना देना नहीं है? तो यह है लेवी स्ट्रास का। क्वेश्चन नंबर उनतालीस है, निम्नलिखित में से किसने पुस्तक दृश्य और क्षेत्र दृश्य में विभेदीकरण किया है? तो ये किया गया है एम एन श्रीनिवास के द्वारा। क्वेश्चन नंबर चालीस है, निम्नलिखित में से कौन एक समाज के लिए इतना महत्वपूर्ण है कि इसका उल्लंघन गंभीर दंड की अपेक्षा करता है? तो वह है लोकाचार। क्वेश्चन नंबर इकतालीस है, भारत में हरित क्रांति के जनक या सूत्राधार कौन थे? थे स्वामीनाथन थे। क्वेश्चन नंबर बयालीस है, निम्नलिखित में से कौन धर्मनिरपेक्षता की विशेषता नहीं है? तो वह है संकीर्णता व कठोरता। क्वेश्चन नंबर तिरालीस है, व्यक्ति के सामाजिक पद में उस परिवर्तन को कौन सी गतिशीलता कहेंगे जिसकी परिस्थिति में कोई परिवर्तन नहीं होता है? तो वह है क्षैतिज गतिशीलता। क्वेश्चन नंबर चौवालीस है, अपराध शास्त्र में भेदक संगति का सिद्धांत प्रतिपादित किया गया था, तो ये किया गया था सदरलैंड के द्वारा। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस है, जब हम परिवार का विवेचन एक समूह के रूप में करते हैं तो उसे कहा जाता है या उसे तो उसको कहा जाता है एक समिति कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर छियालीस है, गोल गधेड़ो गोल गधेडो किस जनजाति समूह से संबंधित है? तो ये है भील जनजाति से। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस है, कथन कारण से कथन है हम समिति के सदस्य होते संस्था के नहीं। कारण है समिति समूह होता है किंतु संस्था नियम और कार्य प्रणाली। इसमें आपका जो है दोनों सही है और व्याख्या भी करता है, तो ए इसका राइट आंसर होगा।
क्वेश्चन नंबर 48 है, किसने कहा सभी विज्ञानों की एकता केवल उनकी पद्धति में है, न कि विषय वस्तु में? तो ये कहा गया था कार्ल पियर्स के द्वारा। क्वेश्चन नंबर उनचास है, निम्नलिखित युग्म में से कौन सा युग्म सही नहीं है? तो वह है मानव समूह मैक्स वेबर, ये सही नहीं है। क्वेश्चन नंबर 50 है, ग्रामीण विकास कार्यों के लिए स्वयं सहायता समूह योजना प्रारंभ हुई थी। तो ये प्रारंभ हुई थी 1 अप्रैल 1999 को, 1 अप्रैल 1999 को। क्वेश्चन नंबर इक्यावन है, यह किसने कहा कि समाजशास्त्री आधुनिक समाज के पुजारी हैं? ये कहा गया था अगस्ट काम्ट के द्वारा। क्वेश्चन नंबर बावन है, अगस्ट काम्ट के शिक्षक थे, तो इनके शिक्षक थे सेंट सीमान। क्वेश्चन नंबर तिरपन है, कथन कारण से दिया है यहाँ पर कथन, समाजशास्त्र की उत्पत्ति एक विघटित समाज के काल में जिसका लक्ष्य सामाजिक विघटन के कारणों का अध्ययन तथा समाज में व्यवस्था को स्थापित करना। कारण है समाजशास्त्र केवल उस समाज में महत्व रखता है जो समाज संकटों से भरा है। तो इसमें ए सही है और आर गलत है, सी इसका राइट आंसर होगा, यानी तीसरा इस वाला इसमें। क्वेश्चन नंबर चौवन है, निम्नलिखित में से किस दर्शन शास्त्री ने मैक्स वेबर के हार्वेस्टर बोध पद्धति के प्रयोग हेतु प्रेरित किया? तो ये प्रेरित किया गया था, इसका नाम है दिलथे। क्वेश्चन नंबर पचपन है, महात्मा गांधी के राम राज की अवधारणा में कई विशेषताएं थी, तो कई विशेषताएं थी जिनका नाम था साम्यवाद की। क्वेश्चन नंबर छप्पन है, निम्न में से कौन विनिमय सिद्धांत के अध्ययन के केंद्र बिंदु है? तो वह है केंद्र बिंदु व्यक्ति। क्वेश्चन नंबर संतावन है, अधोलिखित में से विकल्प सही चुनकर स्थान की पूर्ति के प्रक्रिया में जिसमें व्यक्ति और समूह दूसरे व्यक्ति या समूहों की संस्कृति, अभिवृत्ति, मूल्य, सोचने और व्यवहार करने के ढंग को आत्मसात कर लेते हैं जिसमें वे रहने आते हैं, तो वे रहने आते हैं, इसका आंसर हो जाएगा सात्मीकरण। क्वेश्चन नंबर अंठावन है, जब संघर्ष की भावना यथेष्ट अभिव्यक्ति नहीं पाती है तो ऐसे संघर्ष को कहते हैं, तो ऐसे संघर्ष को कहा जाता है अव्यक्त संघर्ष। क्वेश्चन नंबर उनसठ है, अप्रत्यक्ष सहयोग के संदर्भ में निम्नलिखित वाक्यों में से कौन सा सही नहीं है? तो इसमें पहला सही नहीं है, या अनिवार्य कि सभी समान रूप से लाभान्वित हो। क्वेश्चन नंबर साठ है, निम्नलिखित में से कौन सहयोग का एक तत्व नहीं है? तो वह है चौथा, इसमें राज्य और व्यक्तियों की समान रूप से लागू किया जा सकता है। क्वेश्चन नंबर इकसठ है, भारत में निम्नलिखित में से कौन सा महत्वपूर्ण कारक नहीं है जो राष्ट्रीय अखंडता को बाधित करता है? तो वह है पूंजी का अभाव। क्वेश्चन नंबर बासठ है, नातेदारी के संबंधों में अध्ययन में सर्वप्रथम महत्वपूर्ण योगदान दिया था, तो ये योगदान दिया गया था मार्गन के द्वारा। क्वेश्चन नंबर तिरपन है, तिरसठ है, भारत में जजमानी व्यवस्था का अध्ययन किया गया, तो ये अध्ययन किया गया डब्ल्यू एच वाइजर के द्वारा। क्वेश्चन नंबर चौसठ, लैटिन भाषा में जेनिटर शब्द का अर्थ है, इसका अर्थ होता है जैवी पितृत्व।
क्वेश्चन नंबर पैंसठ है, दादा दादी नाती पोतों के बीच परिहास संबंध पाए जाते हैं, तो ये पाए जाते हैं ओराव जनजाति में। क्वेश्चन नंबर छाछठ है, जब उच्च जाति लड़की निम्न जाति लड़के से विवाह करती है तो उसे कहते हैं, तो उसको कहा जाता है प्रतिलोम विवाह। क्वेश्चन नंबर सड़सठ है, हिंदू विवाह जिसमें पुत्री किसी पुरोहित को भेंट की जाती है कहलाता है, तो ये कहलाता है दैव विवाह। क्वेश्चन नंबर अड़सठ है, भारत में कुछ जनजातियों में किसी लड़की से विवाह करने के पूर्व लड़के द्वारा अपनी शक्ति सिद्ध करने की प्रथा है, इसे कहते हैं, तो इसको कहा जाता है परीक्षण विवाह। क्वेश्चन नंबर उनहत्तर है, किसने विवाह को बच्चों के प्रजनन एवं रख रखाव हेतु एक समझौता कहा है, तो वह है मेलिनोवैक्सी। क्वेश्चन नंबर सत्तर है, सप्तपदी का अभिप्राय अग्नि के समक्ष वर वधु द्वारा सात फेरे लेने से उसके बाद ही विवाह को समाज में स्वीकृति या वैधता मिलती है, इसे माना जाता है, तो इसे माना जाता है अनुष्ठान। क्वेश्चन नंबर इकहत्तर है, अणुवादी परिवार की अवधारणा दी गई थी, तो ये दी गई थी जीमरमैन के द्वारा। क्वेश्चन नंबर बहत्तर है, संयुक्त परिवार व्यवस्था विघटन के कगार पर है, निम्नलिखित में से कौन सा कारण इसके विघटन के लिए उत्तरदायी नहीं है, तो वह है कृषि उत्पादन बढ़ रहा है। क्वेश्चन नंबर तिहत्तर है, अनुकूलन परिवार और प्रजनन परिवार की विभेद किया गया था, तो ये किया गया था वार्नर के द्वारा। क्वेश्चन नंबर चौदह है, उत्पादन प्रक्रिया प्रक्रिया में कार्ल मार्क्स अनुसार अधिकतम भूमिका होती है, तो अधिकतम भूमिका होती है किसकी, पूंजी की। क्वेश्चन नंबर पचहत्तर है, प्रिमिटिव कल्चर के लेखक का नाम है, तो इसके लेखक का नाम है टाइलर। क्वेश्चन नंबर छिहत्तर है, पुस्तक गोल्डन बाग के लेखक हैं, तो इसके लेखक है जेम्स फ्रेजर। क्वेश्चन नंबर सतहत्तर है, आर्थिक तंगी के कारण किसी गांव का भूमिहीन मजदूर किसी शहर जाकर फैक्ट्री मजदूर बन जाता है, एक उदाहरण है, तो एक उदाहरण है किसका, क्षैतिज गतिशीलता का। क्वेश्चन नंबर अठहत्तर है, निम्नलिखित में से किसमें वर्ण व्यवस्था का प्रथम उल्लेख प्राप्त है, तो वह है ऋग्वेद में। क्वेश्चन नंबर उन्यासी है, जजमानी संबंधों की प्रकृति होती है, तो इसकी प्रकृति कैसी होती है, अस्थायी। क्वेश्चन नंबर अस्सी है, निम्नलिखित में से कौन सामाजिक हस्तीकरण हेतु प्रकार रूप से उपादेय नहीं है, तो वह है यह समाज में अयोग्य व्यक्तियों की पहचान में सहायक होता है। क्वेश्चन नंबर इक्यासी है, जातियों में ऊर्ध्वाधर एकता पाई जाती है, यह कथन है, तो यह कथन है जी एस धुरिये का। क्वेश्चन नंबर बयासी है, निम्नलिखित में से किस पुस्तक में प्रोफेसर एम एन श्रीनिवास ने संस्कृतिकरण अपनी अवधारणा प्रतिपादित की थी, ये प्रतिपादित किया गया था religion and society among two Coorgs of South India.
क्वेश्चन नंबर तिरासी है, निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता भारतीय ग्रामीण समुदाय की नहीं है? तो वह है व्यापक साक्षरता। क्वेश्चन नंबर चौरासी है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा किसी जनजाति को अनुसूचित जनजाति का दर्जा दिया जा सकता है? तो वह है अनुच्छेद 342। क्वेश्चन नंबर पचासी है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद अनुसूचित जनजाति और अनुसूचित जनजातियों को परिभाषित करता है? तो वह अनुच्छेद है तीन सौ छाछठ। क्वेश्चन नंबर छियासी है, निम्नलिखित में से कौन अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों की हिमायती था? ये थे महात्मा गांधी। क्वेश्चन नंबर सतासी है, भारत के संविधान के अनुच्छेद छियालीस के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? इसमें राज्य का दायित्व कि वह अनुसूचित जाति जनजातियों के राजनीतिक हितों का संरक्षण कीजिए सही नहीं है। क्वेश्चन नंबर अट्ठासी है, निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजातियों हेतु सेवाओं का आरक्षण का प्रावधान किया गया है? तो वह है अनुच्छेद 335 में। क्वेश्चन नंबर नवासी है, सांस्कृतिक विलंबना शब्द गढ़ा गया था, तो ये गढ़ा गया था डब्ल्यू एफ आगबर्न के द्वारा। क्वेश्चन नंबर नब्बे है, निम्नलिखित को में से गलत पहचानिए, तो गलत चौथा इसमें mind self and society K M Kapadia, ये गलत है। क्वेश्चन नंबर इक्यानवे है, भारत में सामाजिक परिवर्तन के संदर्भ में ब्राह्मणीकरण की अवधारणा का प्रथम इस्तेमाल किया गया था, तो ये इस्तेमाल किया गया था एम एन श्रीनिवास के द्वारा। क्वेश्चन नंबर बानवे है, जनजातियों के संवैधानिक हितों की जांच का जिम्मेदार उच्चतम सरकारी अधिकारी होता है, तो ये होता है अनुसूचित जनजाति अनुसूचित जनजाति आयुक्त। क्वेश्चन नंबर तिरानवे है, हट्टन के अनुसार जाति का कार्य है, तो जाति का कार्य सामाजिक परिस्थिति का निर्धारण करना। क्वेश्चन नंबर चौरानवे है, संदर्भ समूह की अवधारणा सर्वप्रथम प्रस्तुत की गई थी, तो ये प्रस्तुत की गई थी हाइमन के द्वारा। क्वेश्चन नंबर पंचानवे है, पारिस्थितिकी व भूमिका की अवधारणा सर्वप्रथम व्यवस्थित रूप में विकसित की गई थी, तो ये विकसित की गई थी लिट्टन के द्वारा। क्वेश्चन नंबर छियानवे है, नगरवाद जीवन की एक पद्धति है कहा गया था, तो ये कहा गया था एल बिर्थ के द्वारा। क्वेश्चन नंबर संतानवे है, भारत में विकास की पंचवर्षीय योजनाओं का प्रतिदर्श लिया गया है, तो ये लिया गया है कहाँ से? रूस से। क्वेश्चन नंबर अंठानवे है, निम्नलिखित में से कौन सा वर्गीकरण हर्बर्ट स्पेंसर के नाम से जुड़ा हुआ है? तो ये जुड़ा हुआ है सैनिक समाज, औद्योगिक समाज। क्वेश्चन नंबर निन्यानवे है, सुमेलित करने वाला, चलिए इसको सुमेलित करते हैं। प्राथमिक समूह सी एच कुले का है ये, सांख्यिकी समूह अगर पूछता है तो बीरस्टेट का, संदर्भ समूह अगर पूछता है तो ये है आर मल्टन का, अंतर समूह बहिर्समूह तो डब्ल्यू जी समनर का। इस प्रकार ये सुमेलित है। क्वेश्चन नंबर सौ है, अभिवृत्तियों को मापने के लिए सामाजिक दूरी सोपान तकनीकी का विकास किया गया था, तो ये विकास किया गया था ई बोगार्ट्स के द्वारा। क्वेश्चन नंबर 101 है, लोगों का समूह जो निश्चित की पूर्ति हेतु संगठित किया जाता है कहलाता है, ये कहलाता है संघ।
क्वेश्चन नंबर 102 है, वह सिद्धांत जो समाज और मानव शरीर के बीच कई बिंदुओं पर साम्यता स्थापित करता है कहलाता है, तो ये कहलाता है सामुदायिक सिद्धांत। क्वेश्चन नंबर 103 है, समाज की संरचना की बात करने वाले प्रथम विचारक थे, इसके थे स्पेंसर। क्वेश्चन नंबर 104 है, भारतीय समाज की एकता और स्थिरता निर्भर करती है, तो ये निर्भर करती है धर्म एवं संस्कृति पर। क्वेश्चन नंबर 105 है, सामाजिक संगठन और सामाजिक समूह है, तो ये क्या है, सदैव एक दूसरे के निकट सहयोग करते हैं। क्वेश्चन नंबर 106 है, समुचित सामाजिक संगठन हेतु एक आवश्यक यह आवश्यक है कि समाज अपने सदस्यों पर पूर्ण नियंत्रण रखे। क्वेश्चन नंबर 107 है, सुमेलित करने वाला, चलिए इसको सुमेलित करते हैं। इसमें दुर्खिम सामाजिक तथ्य इनका है, स्पेंसर इसका है सामाजिक डार्विनवाद, लेटेंट फैक्शन ये अनटेंशनल एंड अनकन्फेशन, और मल्टन का social theory and social structure. Question number 108 है, प्रक्रियात्मक विश्लेषण में आवश्यकताओं के संस्तरण की अवधारणा दी गई है, तो ये दी गई है मेलिनोवस्की के द्वारा। क्वेश्चन नंबर 109 है, अधोलिखित में से कौन सा सही विकल्प चुनकर रिक्त स्थानों की पूर्ति करना है। सामाजिक व्यवस्था बनाए रखती है जबकि व्यक्ति की प्रक्रिया पुनर्ति प्रोन्नति करती है, प्रोन्नत करती है, इसमें हो जाएगा प्रथा और आदत यहाँ पर भरा जाएगा। क्वेश्चन नंबर 110 है, अधोलिखित में से सही विकल्प चुनकर जो है आपको आंसर इसमें भरना है, तो इसमें होगा आपका राइट आंसर ए प्रथा। क्वेश्चन नंबर 111 है, भारत में सामुदायिक विकास कार्यक्रम प्रारंभ हुआ था तो 2 अक्टूबर उन्नीस सौ बावन को। क्वेश्चन नंबर 112 है, इंडियन सोशलॉजिकल सोसाइटी की स्थापना की गई थी, तो ये की गई थी जी एस घुरिये के द्वारा। क्वेश्चन नंबर 113 है, कथन कारण से कथन दिया है यहाँ पर संस्कृति सीखे हुए व्यवहार प्रतिमानों का संपूर्ण योग है, कारण है यह प्राणी शास्त्र विरासत का फल नहीं है। तो इसमें देखिए ए और आर दोनों सही है लेकिन व्याख्या नहीं करता है तो दूसरा सही होगा इसमें। क्वेश्चन नंबर 114 है, किसने भारतीय गांव को लघु गणतंत्र कहा है? तो ये कहे हैं sir Charles Metcalfe. Question number 115 है, एलएसडी किस प्रकार का मादक पदार्थ है? तो ये है भ्रांतिजनक मादक पदार्थ। क्वेश्चन नंबर 116 है, पंचायती राज के द्विस्तरीय मॉडल की सिफारिश की गई थी, तो ये की गई थी किसके द्वारा? अशोक मेहता समिति के द्वारा। क्वेश्चन नंबर 117 है, हट्टन के द्वारा अनुसूचित जाति के लिए किस शब्द का प्रयोग किया गया? तो ये प्रयोग किया गया था बाहरी जाति। क्वेश्चन नंबर 118 है, निम्नलिखित में से कौन सहयोगी प्रक्रियाएं हैं? तो इसमें सहयोगी प्रक्रियाएं आपका तीसरा वाला ऑप्शन सही होगा, एक चार पाँच।
क्वेश्चन नंबर 119 है, मुताह विवाह प्रचलित है, तो ये प्रचलित है शिया मुसलमानों में। क्वेश्चन नंबर 120 है, कर्म के सिद्धांत की व्यापक व्याख्या की गई है, तो व्यापक व्याख्या की गई है भगवत गीता में। क्वेश्चन नंबर 121 है, ग्राम्य नगर अवधारणा का प्रतिपादन किया गया, ये किया गया था गाल्विन द्वारा। क्वेश्चन नंबर 122 है, अगस्टस काम्ट ने समाजशास्त्र को विभाजित किया, ये विभाजित किया था सामाजिक स्थिति विज्ञान और सामाजिक गति विज्ञान में। क्वेश्चन नंबर 123 है, किस, किस सामाजिक दार्शनिक ने समाजशास्त्र को सामाजिक भौतिकी की संज्ञा दी? तो ये दी गई थी अगस्ट काम्ट के द्वारा। क्वेश्चन नंबर 124 है, समाजशास्त्र शब्द दो शब्दों से मिलकर बना है, सोशल और लोगोस। ये शब्द क्रमशः संबंधित हैं, ये संबंधित है लैटिन तथा ग्रीक भाषा से। क्वेश्चन नंबर 125 है, किसने कहा जहां जीवन है वहीं समाज है? ये कहा गया था मैकाइवर द्वारा। ये था पीजीटी समाजशास्त्र 2005 का SOLVED PAPER। तो उम्मीद करता हूं कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के यहाँ अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम।